हेलो एवरीवन, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप? मैं हूं डॉक्टर PARAMJEET, आप देख रहे हैं Dr.Education. और आज हम बात करेंगे कि आप जो है फैट्स, चर्बी, लिपिड्स, जो आप मक्खन खाते हैं, बटर खाते हैं या किसी प्रकार का ऑयल खाते हैं, चीज़ खाते हैं, चिकन खाते हैं, फिश खाते हैं, उसमें जो चर्बी होती है, जो फैट होता है, उसे कैसे डाइजेस्ट करते हैं, कैसे एब्जॉर्ब करते हैं, उसके अंदर क्या होता है। देखिए, चार प्रकार के फैट्स होते हैं आपके। एक होता है सैचुरेटेड फैट और एक होता है ट्रांस फैट, सबसे खराब होता है ट्रांस फैट, और उसके अंदर एक होता है मोनो अनसैचुरेटेड और पॉली अनसैचुरेटेड, राइट। इनके अंदर क्या होता है, अनसैचुरेटेड का मतलब होता है उसमें डबल बॉन्ड्स होते हैं, राइट। एक होता है डबल बॉन्ड सिंगल तो मोनो, मल्टीपल डबल बॉन्ड्स तो पॉली अनसैचुरेटेड। अब इसमें क्या है कि इसके कई सारे हेल्थ बेनिफिट्स और हेल्थ इंपैक्ट्स हैं, राइट। मोनो अनसैचुरेटेड या पॉली अनसैचुरेटेड जो है ये हार्ट के रिस्क जो है उसे कम करते हुए देखे गए हैं, तो इनका इंटेक मॉडरेट इंटेक होना अच्छा है। ट्रांस फैट जो है सबसे ज्यादा खतरनाक है आपके हार्ट के लिए, इसलिए इनका इंटेक सबसे कम, लेस देन 1%, जितना कम उतना अच्छा रहेगा। यानी कि अगर 2000 कैलोरीज की डाइट ले रहे हो तो 2 ग्राम से भी कम लीजिए। और सैचुरेटेड फैट जो है ये भी अगर बहुत ज्यादा मात्रा में आप लेते हैं तो ये भी आपके हार्ट का रिस्क बढ़ा सकते हैं, तो इसको जो है 20 ग्राम तक ले सकते हैं। देखिए 20 ग्राम, 2 ग्राम, सो इसमें फर्क समझना है। सो सैचुरेटेड फैट कहां से आता है? जो आपका डेयरी से, डेयरी फैट होता है, जो दूध की मलाई होती है, जो मीट से आता है, रेड मीट में सबसे ज्यादा होता है, चिकन ब्रेस्ट में कम होता है, एग वाइट में ना के नहीं होता है, और कोकोनट या पाम ऑयल्स, घी, बटर, मक्खन, मलाई, उनमें सैचुरेटेड फैट्स हैं। ट्रांस फैट्स वो होते हैं जो बहुत ही ज्यादा हाई हीट पे पके हुए वेजिटेबल्स ऑयल्स होते हैं, हाइड्रोजनेटेड, पार्शियली हाइड्रोजनेटेड ऑयल्स होते हैं, which is found in process food या आउटसाइड वाले जो हम बाहर से खाते हैं। इसलिए बाहर का खाना जो है, these trans fats are very tasty, तो बाहर का खाना ज्यादा टेस्टी लगता है। पॉली अनसैचुरेटेड फैट जो है ये फैटी फिशेज में होते हैं, flax seed oil, chia seed, canola oil, so they are good oils. अभी हमारा कोल्ड प्रेस कनोला ऑयल भी आने लगा है मार्केट में, so you can take that also. Mono unsaturated are found in almonds, olive oil, avocado, so ये भी आप ले सकते हैं, क्वांटिटी मैं बता चुका हूं। सो फैट आप खाते हैं तो होता क्या है, अल्टीमेटली whatever you eat वो आपके नीचे जाता है, आपके फूड पाइप से आपके स्टमक में। पहले होता है इमल्सिफिकेशन यानी लिपिड डिस्पर्शन और रीअरेंजमेंट, फिर इस पे एंजाइम्स एक्ट करते हैं, gastric lipases, pancreatic lipases, and ये सारे लाइपेजेस जो हैं इसको तोड़ते हैं, मिसिकल्स, वेसिकल्स बनाते हैं, और it then absorbs into the blood. एक बार वो ब्लड में आ जाए तो ब्लड में chylomicrons is one type of the जो फैट्स जो हैं जिस प्रकार से ट्रैवल करते हैं और पेरिफेरल टिश्यू तक। ये ओवरऑल ओवरव्यू हुआ, इसको डेप्थ में समझते हैं। देखो, एक एंजाइम जो आपके काम करता है which is your lipases, lipase, lingual lipase is in the saliva, saliva में होता है, and then there is stomach में गैस्ट्रिक लाइपेज आपके पेट में होता है। फिर ये सारे जो एंजाइम्स हैं ये आपके स्मॉल इंटेस्टाइन में काम करते हैं, जो pancreatic lipases, colipases, hydrolases, phospholipase A, B, bile salts, intestinal lipase, ये सब जो हैं कहीं ना कहीं आपके जो फैट्स हैं, ट्राइग्लिसराइड्स हैं, फॉस्फोलिपिड्स हैं, और इन सबको तोड़ के उनके छोटे molecules, fatty acids, fatty acid glycerol, monoglycerides, free cholesterol, fatty acids में ब्रेक डाउन कर देते हैं। अल्टीमेटली the मोटा मोटा fat is breaking down to छोटा छोटा फैट। तो ये ध्यान में रखें। अब ये फैट जो है आपके ब्लड में एब्जॉर्ब हो जाता है। एक बार एब्जॉर्ब होता है तो ये स्टोर कहां होगा, जाएगा कहां, वो भी समझेंगे, और ब्लड में जाता कैसे है वो भी समझेंगे। पहले समझते हैं उसका एंड जाना कहां है। जाना है, they are stored into adipose tissues. Adipose tissues और लिवर, ये दो जगह पे मेनली स्टोर होते हैं। इसीलिए लिवर में फैट भरता जाता है। अगर आप मोटे हो जाते हैं, फैटी लिवर होता है। एडिपोज टिश्यू जो आपकी चर्बी है पूरे शरीर में, पेट में, कमर में, थाई में, वो सब। सो देज, ये जो एडिपोज टिश्यूज में जाता है इसे टिश्यू फैट या न्यूट्रल फैट कहते हैं। और लाइपोप्रोटीन लाइपेज एक एंजाइम है जो ब्रेक डाउन करता है, जो ट्राइग्लिसराइड, जो काइलोमाइक्रोन आपके ब्लड में घूम रहे होते हैं उनको तोड़ता है, फ्री फैटी एसिड बनाता है, और ये फ्री फैटी एसिड ग्लिसरॉल के साथ जुड़ के आपके एडिपोज टिश्यू या लिवर के अंदर घुस जाता है। तो इसका मतलब क्या है कि आपके ब्लड में घूमने वाले भी लिपिड्स जो फैट्स हैं वो इंपॉर्टेंट हैं। ब्लड में कैसे ट्रांसपोर्ट होते हैं? फ्री फैटी एसिड हो तो वो एल्ब्यूमिन के साथ जुड़ के ट्रांसपोर्ट होता है। एल्ब्यूमिन क्या है? The protein which your liver makes. उसके बाद में जो दूसरे अलग प्रकार के जो फैट्स रह जाए वो लाइपोप्रोटीन्स बन के जो लिवर बनाता है, lipoprotein, they are transported in that form. क्या है लाइपोप्रोटीन? लाइपोप्रोटीन में है काइलोमाइक्रोन एंड काइलोमाइक्रोन रेमिनेंट, जो सबसे बड़ा मॉलिक्यूल है। फिर है VLDL, very low density lipoproteins. फिर है IDL, intermediate density, LDL, bad cholesterol जिसे कहते हैं हम, जो लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन, और HDL which is the good cholesterol. So इनका क्या काम है? VLDL जो है ये ट्राइग्लिसराइड को लिवर से लेके आपके एडिपोज टिश्यू या पेरिफेरल टिश्यू तक लेके जाता है, और इसीलिए पेरिफेरल टिश्यू में जाते हुए ये ब्लॉकेजेस में डिपॉजिट भी हो सकता है, स्टिकीनेस हो सकता है जहां पर भी प्रॉब्लम हो। वैसे HDL जो है ये VLDL और LDL भी सेम जैसे बताया, VLDL और LDL ये आपके जो टिश्यूज से लेके ऑर्गन्स तक लेके जाता है, जैसे हार्ट, और स्पेसिफिकली LDL जो है वो हार्ट में लेके जाता है। HDL जो है it basically takes the cholesterol और triglyceride from the tissues back to the heart, तो वो back to the liver, heart से लेके लिवर में लेके जाता है वापस टू ब्रेक डाउन। इसलिए HDL is good, HDL ज्यादा होना चाहिए, राइट। और इसके आगे का जो मेटाबॉलिज्म है आपके ब्लड के अंदर से आपके फैट मॉलिक्यूल्स में, आपके टिश्यूज में, आपके लिवर के अंदर, आपके किडनी के अंदर कैसे मेटाबॉलिज्म होता है, अगर आप समझना चाहते हैं कि स्मॉल इंटेस्टाइन में, आपके लिवर के अंदर, आपके बोन्स के अंदर, एडिपोज टिश्यू के अंदर कैसे जाता है, एडिपोज टिश्यू में कैसा फंक्शनिंग होती है, कैसे सेल्स बनते हैं, आपका व्हाइट फैट क्या है, ब्राउन फैट क्या है, आपको किस तरीके के फैट एक्युमुलेशन, उनके क्या फंक्शन है, अगर आप इसको डिटेल में समझना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, आपको डाउनलोड करना है Unacademy एप्लीकेशन। आपको डाउनलोड करना है India's largest learning platform Unacademy.
इस Unacademy पे मैं लेने वाला हूं फ्री लाइव क्लासेस। मेरी free live special class attend करिए Unacademy. मेरे जैसे 20,000 से ज्यादा लाइव क्लासेस में चलती रहती है। अलग अलग बहुत सारे स्टूडेंट्स आते हैं, फ्री में सीख रहे हैं, डिटेल सीख रहे हैं। आप भी आइए, आप इंटरेक्ट कर सकते हैं मुझसे। बहुत सारे मेरे जैसे टॉप एजुकेटर्स हैं Unacademy पे। You can come. All you need to do is remember my code. मेरा फ्री कोड आपने याद रखना है, which is PARAMJEET, जिसे आप अनलॉक कर सकते हैं फ्री स्पेशल क्लास। और नीचे दिए गए लिंक पे क्लिक करें, मेरे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है जिससे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। Unacademy में आप फॉलो करेंगे और मेरी आने वाली सारी क्लासेस आप फ्री में अटेंड कर सकते हैं सिर्फ एक कोड डाल के। So do come to Unacademy, join me. बहुत सारे लोगों ने ऑलरेडी ज्वाइन कर लिया है, बहुत सारे लोग सीख रहे हैं बॉडी की सारी फंक्शनिंग डिटेल में जो मेडिकल स्टूडेंट्स को सिखाई जाती है। आप आके सीख, सारे मेडिकल स्टूडेंट्स अपने अपने ग्रुप में शेयर करें and join me there. I will see you on Unacademy for detailed discussion on human body functioning. Thank you so much. Link is given in the description. Come on Unacademy, I will see you there. Let's crack it.